तो यूपे से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है यूपे के हातरस में बड़ा हाथसा हुआ है आपको बता दे कि डंपर ने कावडियों को कुछला है हासने में 6 लोगों की मौध हो गई दो घायल बताय जा रहे हैं हरिद्वार से ग्वालियर ये सब ही जा रहे थे हातरस NH 93 पर ये हाथसा हुआ है ये बड़ी जानकारी यूपे के हातरस में बड़ा हाथसा हुआ है डंपर ने कावडियों को कुछला है ये बड़ी जानकारी कावडियों को डंपर ने कुछला है इस हाथसे में 6 लोगों की मौध हो गई और दो लोग गंभी रोप से घायल बताय जा रहे हैं हरिद्वार से ग्वालियर ये सब ही कावडियों जा रहे थे हाथस न एचfires 94 पर दो लोग गंभी रूप से घायल बताए जा रहे हैं तो हरी ग्वार से ग्वालियर ये सभी कावडिये जा रहे थे तभी डंपर ने इन कावडियों पर गाड़ी चला दी यूपी के हात्रस में ये बड़ा हाथसा देखने को मिला है डंपर ने कावणियों को कुछला है ये काफी दुखत ख़बर कावणियों को डंपर ने कुछला है और इस हाथसे में छे लोगों की मौत हो गई और दो लोग गंभी रूप से घायल बताय जा रहे हैं द्वार से बॉलियर ये सब ही जा रहे थे तभी ये हाथसा पेश आया हात्रस NH 93 पर हाथसा देखने को मिला तो रफ्तार का कहर यूपे के हात्रस में देखने को मिला है जंपर ने कावडियों को कुचला आये ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं इस हासे में छे लोगों की मौत हो गई और दो लोग भायल बताय जा रहे तो हात्रस NH 93 पर ये हाथसा हुआ है यूपे के हात्रस जिले में हात्रस सादाबाद मार्कपल संस फ्रांसेस स्कूल के मिकर शुत्रवार देदात करेब देड़ बजे के लगभग एक डंपर ने गंगा जल ले जा रहे है साथ कावडियों को कुचल दिया इनमें से 6 की मौकी पर ही मौत हो गई और दो गंबी रूप से घायल बताय जा रहे है इस मामले में आगरा के ABG राजीव कृष्ण ने बताया कि हमें डंपर के चालक के बारे में जानकारी मिली है वह जल्द ही पकड़ा जाएगा बताया जा रहा है कि इस सभी गंगा जल लेकर हरीद्वार से ग्वालिय जा रहे थे घटा की जानकारी मिलते ही पोलिस और फ्रिशासने कदिकारी मौके पर पहुँच गए गंबी रूप से घायल दो कावडियों को उपचार के लिए आगरा भीजा गया है घटा की जानकारी मिलते ही एडीजी आगरा जोन और आईजी अलीगर मौके पर आ गए बताया जा रहा है कि हाथसे का शिकार सभी लोगों को बागित पूर्द थाना, उटीला, जिला, ग्वालियर, मध्यप्रदेश के निवासी बताया जा रहे है यूपे के हाथस में ये बड़ा हाथसा देखने को मला, डंपर ने कावडियों को कुछला है, तो रफ्तार का कहर हाथस में देखने को मला, हाथसे में 6 लोगों की मौत हो गई और दो लोग घायल बताय जा रहे थे, हरिगवार सिक ग्वालियर, ये सभी कावडिये जा रहे और इस हाथसे में 6 लोगों की मौत हो गई और दो लोग गंभी रूप से घायल बताय जा रहे है तो हरिद्वार से ग्वालियर ये सबी कावडिये जा रहे थे तबी रफ्तार का कहर देखने को मिला है यूपी के हाथस में ये बड़ा हाथसा पुलिष प्रिशासन की कारवाई जारी है जंपर ने कावडियों को खुचला है ये बड़ी जानकारी यूपी के हाथसे में 6 लोगों की मौत हो गई है और दो लोग गंभी रूप से घायल बताय जा रहे हैं